Hello friends, welcome back. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं INFOSYS SHARE के ऊपर। INFOSYS SHARE में एक अच्छा तेजी दिख रहा है, स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। क्या स्टॉक 3000 जाएगा और जाएगा तो इसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, क्यों हम लोग ऐसा डिस्कशन कर रहे हैं, इन सभी पॉइंट्स के ऊपर हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। वीडियो को आराम से लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आपको भी सभी पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। तो चलिए एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करेंगे इन्फोसिस के शेयर में आज डेढ़ परसेंट का तेजी देखने को मिला। स्टॉक एक लार्ज कैप कंपनी है। सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को Q2 का अर्निंग जो है आपको इन्फोसिस का आने वाला है, तो उससे पहले हम लोगों को एक तेजी IT sector में देखने को मिल रहा है। अगर लास्ट वन मंथ की बात करेंगे, स्टॉक पॉइंट एट वन परसेंट के तेजी के साथ ट्रेड कर रहा है और लास्ट वन ईयर की बात करेंगे तो थर्टी सेवन परसेंट का रिटर्न स्टॉक दे चुका है। तो चलिए आगे बात करते हैं क्यों इस स्टॉक में तेजी देखने को मिल सकता है, उसके पीछे का वजह क्या है। लेकिन अगर अभी तक आप लोग TELEGRAM ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो TELEGRAM ग्रुप के साथ जुड़ जाइए, जिससे कि आपको भी लेटेस्ट अपडेट्स मिलता रहेगा। यहाँ पे आज भी हम लोगों ने बैंक निफ्टी के ऊपर पोस्ट किया था, इनसाइड कैंडल का ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है, इसके ऊपर डिटेल वीडियो आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। इनकेस अगर आप खुद से ट्रेड नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमारे प्रीमियम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे कि आपको एग्जैक्टली गाइड किया जाएगा कौन से स्टॉक को बाई करना है, कौन से लेवल पे बाई करना है, क्या स्टॉप लॉस और टारगेट होने वाला है। सारा डिटेल TELEGRAM ग्रुप पे अवेलेबल है। चलिए बात करते हैं इन्फोसिस के शेयर के ऊपर। इन्फोसिस के शेयर में सबसे पहले अगर डेली चार्ट पे देखेंगे तो डेली चार्ट पे आपको एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुआ है। एक परफेक्ट चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल सकता है। स्टॉक जो है आपको प्रीवियस टू मंथ से इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। आज के सेशन में स्टॉक जो है अपने डे के हायर साइड पे ही क्लोज हुआ है, साथ ही साथ जो है ऑल टाइम हाई पे भी क्लोज हुआ है। तो एक बार अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो फिर डेली चार्ट में आपको एक फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और हम लोगों को पता है अगर फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट होता है तो टारगेट क्या होता है, टारगेट होता है पोल लेंथ। यहाँ पे अगर देखेंगे तो डाउन साइड में 1725 और अप साइड में 1970 का है। तो ऑलमोस्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो 250 पॉइंट का ये टारगेट होने वाला है। ऊपर की साइड में अगर 250 पॉइंट को प्रोजेक्ट करते हैं तो फिर जो है हम लोगों को 2200, 2250 ये टारगेट डेली चार्ट के बेसिस पे देखने को मिल सकता है। लेकिन स्टॉक को अगर हम लोग मंथली चार्ट के ऊपर देखेंगे तो स्टॉक एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पे ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा तेजी सबसे पहले यहाँ पे देखने को मिला, स्टॉक में एक अच्छा तेजी हुआ, उसके बाद स्टॉक जो है एक कंसोलिडेशन जोन में गया और यहाँ पे अगर देखेंगे तो स्टॉक जो है आपको ये टू ईयर से मोर देन टू ईयर से एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है और इसके ब्रेकआउट लेवल पे स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा है। राउंडिंग बॉटम पैटर्न जो है एक आपको ट्रेंड कंटिन्यूशन पैटर्न भी होता है और अगर डाउन ट्रेंड के बाद बनता है तो फिर बुलिश रिवर्सल पैटर्न भी होता है। बट यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये ट्रेंड के साथ बन रहा है तो स्टॉक में एक बार ब्रेकआउट कंफर्म हो जाता है मंथली चार्ट पे तो फिर हम लोगों को एक शानदार तेजी ऊपर की साइड में देखने को मिल सकता है। और कभी भी अगर आपको राउंडिंग बॉटम पैटर्न का ब्रेकआउट होता है, टारगेट होता है ये पूरा डेप्थ, यहाँ पे जो डेप्थ है ये डेप्थ है तकरीबन आपको 750 पॉइंट का। ऊपर की साइड अगर हम लोग 700 750 पॉइंट को प्रोजेक्ट करते हैं ब्रेकआउट लेवल से तो फिर यहाँ पे हम लोगों को 2700, 2800 तक का इजी टारगेट देखने को मिल सकता है। एक अच्छा कंपनी है, स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल के साथ कंपनी है। I hope आपको पहले टेक्निकल लेवल्स क्लियर हो गए होंगे। अब चलिए हम लोग बात करते हैं फंडामेंटली कंपनी के ऊपर। सबसे पहले किसी भी कंपनी का अगर हम लोग ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखेंगे, कंपनी लगातार ग्रो कर रहा है, कंसिस्टेंट ग्रो आपको यहाँ पे कंसिस्टेंट ग्रोथ देखने को मिल रहा है। लगातार जो है कंपनी यहाँ पे ग्रो कर रहा है। One lakh fifty three thousand six hundred and seventy crore का sales as of financial year twenty four है। कंपनी लगातार प्रॉफिटेबल है, अपने प्रॉफिट मार्जिन को, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को कॉन्स्टेंटली 25% के आसपास जो है कंपनी होल्ड करके रखा हुआ है। कंपनी के ऊपर जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, बहुत ज़्यादा डेट है नहीं और कंपनी जो है कंसिस्टेंट बेसिस पे प्रॉफिटेबल है। लगातार अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो है आपको कंसिस्टेंटली प्रॉफिट ग्रोथ है, सेल्स ग्रोथ है, एक अच्छा डिविडेंड जो है आपको ये कंपनी लगातार दे रहा है। तो जितने भी लार्ज कैप कंपनी है वो आपको पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन या फिर आपको जब भी क्रैश होता है उस टाइम के लिए रखा जाता है जहाँ जिससे कि पोर्टफोलियो को बैलेंस कर सके। पोर्टफोलियो में हर टाइप का स्टॉक रखा जाता है, large cap, mid cap, small cap. तो लार्ज कैप में आप इन्फोसिस को ऐड करने के लिए देख सकते हैं, आप खुद से भी और ज़्यादा डिटेल एनालिसिस कर सकते हैं।
कंपनी के ऊपर अगर डेट देखेंगे 8,359 करोड़ का है, जहां पे कि उसके अगेंस्ट में कंपनी के पास 86,045 करोड़ का रिजर्व्स है, यानी कि जितना डेट है उसका 10 टाइम्स रिजर्व्स है। तो डेट का यहाँ पे कोई आपको कंसर्न नहीं है। लगातार जो है कंपनी ग्रोइंग स्टेज में है। और अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे share holding pattern, share holding pattern June quarter में जो है एफआईआई ने स्टेक को इंक्रीज किया है 32.74, डीआई ने स्टेक को इंक्रीज किया था 37.28, पब्लिक का शेयर होल्डिंग यहाँ पर डिक्रीज हुआ है। तो एक ऐसा कंपनी जो कि लगातार ग्रो कर रहा है, लगातार कंसिस्टेंट बेसिस पे प्रॉफिटेबल है, आपको डिविडेंड दे रहा है, F I I D I plus promoter मिला के तकरीबन 85% का होल्डिंग है। तो एक अच्छा, एक स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल और इसके साथ ही एक स्ट्रॉन्ग टेक्निकल देखने को मिल रहा है। आप चाहे तो शॉर्ट टर्म Swing Trading के लिए डेली चार्ट के बेसिस पर ट्रेड कर सकते हैं, फ्लैग एंड पोल पैटर्न का ब्रेकआउट, या फिर जो है आप वीकली या मंथली ब्रेकआउट का भी वेट कर सकते हैं और उसके बाद जो है आप यहाँ पे 30-40% के गेन के लिए इस कंपनी को होल्ड कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।